The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं The Live Tv और मैं हूं आपके साथ मुनमुन रहमान। इस्लाम धर्म के खिलाफ कुछ लोग चाहे कितना भी प्रोपेगेंडा फैला लें, कितना भी प्रोपेगेंडा कर लें, लेकिन वो इस्लाम धर्म का बाल भी बांका नहीं कर सकते। आपने देखा पिछले ही दिनों तिहत्तर साल की उम्र में तारिक फतेह का निधन हो गया। आपको बता दें कि तारिक फतेह ने एक बार यह कहा था कि इस्लाम कैंसर है और आप देखिए कुदरत का कहर कि तारिक फतेह की कैंसर से ही मौत हुई। सिर्फ तारिक फतेह नहीं बल्कि तस्लीमा नसरीन भी इस्लाम विरोधी विचारधारा और बयानों को लेकर जानी जाती हैं। तस्लीमा नसरीन ने भी इस्लाम को लेकर कई तरह की टीका टिप्पणियां की हैं और कुदरत का कहर देखिए कि जिस तस्लीमा नसरीन ने इस्लाम को हैंडीकैप्ड कह दिया था, अब वो खुद अस्पताल में हैंडीकैप्ड पड़ी हुई हैं। इसी को लेकर पत्रकार अली सौराब यहाँ पर ट्वीट करते हैं और कहते हैं, संयोग या इबरत, नास्तिक तारिक फतेह ने कहा था इस्लाम कैंसर है और कैंसर से उनकी मौत भी हो गई। दूसरा है नास्तिक तस्लीमा नसरीन। नास्तिक तस्लीमा नसरीन ने इस्लाम को हैंडीकैप्ड कह दिया था और हॉस्पिटल में आज वो हैंडीकैप्ड पड़ी हुई हैं। तो यहाँ पर सोशल मीडिया पर लोग जो हैं वो ये कह रहे हैं कि ये कुदरत का कहर है, ये कर्मा है, जिस तरीके की चीजें इन्होंने बोली अल्लाह ने इनको वही सजा दी है। इसी के साथ कुछ पुराने मामले भी आपको बता देते हैं। एक ऑस्ट्रेलिया का इस्लाम विरोधी कार्यकर्ता था, आप स्क्रीन पर वो तस्वीर देख रहे हैं उसकी, इनका नाम है शर्मोन बर्गेस। आप स्क्रीन पर तस-, तस्वीर देख रहे हैं, ललन टॉप पोस्ट भी देख रहे हैं। इसमें लिखा है, ऑस्ट्रेलिया के सबसे प्रमुख इस्लाम विरोधी कार्यकर्ताओं में से एक शर्मन बर्गेस ने इस्लाम धर्म को अपना लिया। ये ऑस्ट्रेलिया के सबसे प्रमुख इस्लाम विरोधी कार्यकर्ता के तौर पर जाने जाते थे। इस्लाम को लेकर तरह तरह की बातें करते थे और इस्लाम धर्म के खिलाफ प्रोपेगेंडा चलाते थे, लेकिन अंत में इन्होंने भी इस्लाम धर्म को कबूल कर लिया। और ऐसे कई ऐसे मामले हैं दोस्तों। आपने देखा होगा 2019 में डच सांसद का एक मामला खूब सोशल मीडिया पर सुर्खियों में आया, जिसमें उन्होंने कहा था कि इस्लाम एक झूठ है और कुरान पाक को जहर बता दिया था, जिसके बाद कुछ ही दिनों बाद उन्होंने इस्लाम धर्म को कबूल कर लिया था। उस डच सांसद ने अपनी कही हुई बात पर अफसोस भी जताया था और कहा था कि मैं अपनी कही हुई बात पर शर्मिंदा हूं। खबर देखी न्यूज 18 की, 2019 का यह मामला था, सुर्खियों में उस वक्त खूब आया था। इसमें लिखा है, इस्लाम को झूठ और कुरान को जहर बताने वाले डच सांसद ने अपनाया इस्लाम। तो यहां पर आप देख रहे हैं कि इस्लाम विरोधी जो लोग हैं, जो इस्लाम विरोध के खिलाफ इस्लाम का विरोध करते आए हैं, उन्हें किस तरीके से, उन्होंने किस तरीके से इस्लाम धर्म को जो है वो कबूल भी किया है। यहाँ पर लिखा है, डच पीपल नीदरलैंड नागरिकों की जर्मनिक एथेंटिक ग्रुप के लोगों को कहा जाता है। ये लोग डच भाषा बोलते हैं और एक कॉमन कल्चर को फॉलो करते हैं। यहाँ के योराम फॉन क्लोवेरेन नाम के पूर्व राजनेता सुर्खियों में आए। क्लोवेरेन नीदरलैंड में गिट विल्ड्स की पार्टी पीवीवी की ओर से 2010 से 2014 तक सांसद रहे। ये पार्टी दुनिया भर में इस्लाम विरोधी कामों के लिए जानी जाती है और शायद इसीलिए इन्होंने उस तरह का बयान दिया कि इस्लाम जो है वो झूठ है और कुरान पाक जहर है।
आगे लिखा है, योराम कुछ दिन पहले तक इस्लाम को कोसा करते थे, लेकिन उसके बाद उन्होंने इस्लाम धर्म को कबूल कर लिया। एनआरसी अखबार के मुताबिक क्लावेरेन की कही बात इस्लाम झूठ है और कुरान जहर है, एक समय में काफी चर्चा में रही। ये 2019 का मामला है जब इन्होंने इस तरह की बातें कही तो मामला जो है वो खूब सुर्खियों में आया और उसके बाद एक बार फिर से सुर्खियों में आया जब इन्होंने इस्लाम धर्म को कबूल कर लिया। इसी के साथ जब उनसे पूछा गया कि आपने ये क्यों कहा और आपको इस पर अफसोस होता होता है या नहीं होता है, उसमें उन्होंने क्या कहा सुनिए। इस्लाम कबूलने के बाद एनआरसी अखबार से इंटरव्यू में योराम ने कहा, मैं अपनी उस टिप्पणी जिसमें उन्होंने कहा था कि इस्लाम झूठ है और कुरान जहर, उस पर शर्मिंदा हूं। उन्होंने कहा ये बात पूरी तरह गलत है। साथ ही योराम ने यह भी कहा कि ये पीवी पार्टी की पॉलिसी थी, जो कुछ भी गलत था उसे किसी ना किसी तरीके से इस्लाम से जोड़ा जाना था। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि दुनिया में इस्लाम विरोधी कार्यकर्ता जो हैं उन्होंने किस तरीके से इस्लाम धर्म को कबूल कर लिया है। इसी के साथ आपको बता दें कि एक और डच सांसद ने 2013 में इस्लाम धर्म को कबूल किया था। ये भी इस्लाम धर्म की, इस्लाम धर्म के खिलाफ हुआ करते थे, इस्लाम धर्म के विरोधी हुआ करते थे और इस्लाम धर्म को लेकर ये कई तरह की टीका टिप्पणी करते थे। लेकिन उसके बाद इन्होंने 2013 में इस्लाम धर्म जो है वो कबूल कर लिया है। बीबीसी की खबर आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसमें लिखा है, अपने इस्लाम विरोधी अतीत पर मुझे अफसोस है। दरअसल लंबे समय तक इस्लाम की आलोचना करने वाले डच राजनेता अनार्ड वान डून ने अब इस्लाम धर्म कबूल कर लिया है। 2013 का ये मामला है। ये मामला भी खूब सुर्खियों में रहा क्योंकि पहले तो वो इस्लाम विरोधी हुआ करते थे और उसके बाद उन्होंने इस्लाम धर्म को कबूल कर लिया। इसी के साथ लिखा है कि अनार्ड वान डून नीदरलैंड की घोर दक्षिण पार्टी पीवीवी यानी फ्रीडम पार्टी के महत्वपूर्ण सदस्य रह चुके हैं। ये वही पार्टी है जो अपने इस्लाम विरोधी सोच और इसके कुख्यात नेता गीर्ट वाइल्डर्स के लिए जानी जाती रही है। मगर उन्होंने साल 2013 के मार्च में अनार्ड डून ने इस्लाम धर्म को कबूल करने की घोषणा की। अनार्ड पार्टी के मुसलमानों से जुड़े विवादास्पद विचारों के बारे में जाने जाते थे, तब वो इस्लाम विरोधी हुआ करते थे। वो कहते हैं कि उस समय पश्चिमी यूरोप और नीदरलैंड के बहुत सारे लोगों की तरह मेरी सोच भी इस्लाम विरोधी थी। जैसे कि मैं ये सोचता था कि इस्लाम बेहद असहिष्णु है, महिलाओं के साथ ज्यादती करता है, आतंकवाद को बढ़ावा देता है। पूरी दुनिया में इस्लाम के खिलाफ इस तरह के पूर्वाग्रह प्रचलित है और उसी को लेकर उनकी सोच भी ऐसी हो गई थी। लेकिन उन्होंने जब करीब से जाना तो उन्होंने इस्लाम धर्म को कबूल कर लिया और वो मामला भी उस वक्त खूब जो है वो सुर्खियों में रहा। इसी के साथ आपको बता दें कि सिर्फ देश नहीं बल्कि दुनिया भर से ऐसे लोग आते हैं जो इस्लाम धर्म को लगातार कबूल कर रहे हैं। चाहे आप फेमस मशहूर फाइटर की बात कर लीजिए, चाहे आप फेमस रैपर की बात कर लीजिए अमेरिका से, या फिर आप बॉलीवुड की बात कर लीजिए। कुछ खबरें हम आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं जिसमें पिछले दिनों इन लोगों ने इस्लाम धर्म को कबूल किया है और इसी के साथ इन्होंने जो कुछ कहा है वो सभी को सुनना चाहिए। ब्राजील के यूएफसी के मशहूर फाइटर नेसीमेंटो ने इस्लाम धर्म को कबूल किया। यहाँ पर आप उनकी तस्वीर भी देख सकते हैं। इसी के साथ आपको बता दें कि अमेरिका के एक मशहूर रैपर ने भी इस्लाम धर्म को कबूल किया। लील नाम से मशहूर अमेरिकी रैपर और गीतकार डर्क डेरेक ने इस्लाम धर्म को कबूल कर लिया। लील ने कहा, मैं अब एक मुस्लिम हूं और मुझे इस्लाम पर गर्व है। उसकी तस्वीर भी आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। यहां तक कि बॉलीवुड के एक जाने माने अभिनेता ने भी पिछले दिनों इस्लाम धर्म को कबूल करने की पुष्टि की है। विवियन डिसेना ने खुलासा किया कि उनकी पत्नी नौरान अली के साथ चार महीने की बेटी है और उन्होंने साल 2019 में ही इस्लाम धर्म को कबूल कर लिया, जिस बात की पुष्टि उन्होंने हाल ही फ़िलहाल में की। फिलीपींस की बात करें तो फिलीपींस की एक मशहूर टिकटॉकर फियोना जेम्स ने इस्लाम धर्म को कबूल कर लिया। उन्होंने कहा कि अजान के खूबसूरत अल्फाजों ने मेरी ज़िंदगी जो है वो बदल कर रख दी। तो यहाँ पर आपने कई, हमने आपको उदाहरण दिए जिसमें कई लोग जो इस्लाम विरोधी हुआ करते थे, इस्लाम के खिलाफ टीका टिप्पणियाँ कर, किया करते थे और लेकिन उन्होंने इस्लाम धर्म जो है वो कबूल कर लिया। और यहाँ पर हमने आपको उनका भी उदाहरण दिया जिन्होंने इस्लाम को लेकर कैंसर और हैंडीकैप जैसी बातें कही, जिसके बाद वही हश्र उनके साथ हुआ। आप इस खबर को लेकर क्या सोचते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं।
The Live TV, सच सबसे आगे।